हेलो माय स्टूडेंट्स, मैं अनूप सर मेरे क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों लोग। तो आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, खास करके Semester 1 के बच्चों के लिए, क्योंकि आज आप लोग को बताने जा रहे हैं कि एग्जाम में किस प्रकार का क्वेश्चन का पैटर्न होता है, कितने मार्क्स का कितना पूछता है और कौन सा क्वेश्चन और कितना क्वेश्चन बनाना है। तो आज आप लोग को बताने जा रहे हैं बीकॉम ऑनर्स का सिलेबस। ठीक है बच्चों, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत अच्छे तरीके से बताया गया है। और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आएगा बच्चों लोग तो आप लोग मेरे वीडियो को क्या कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि हमें भी लगे आप लोग के लिए जो वीडियो के लिए इतना मेहनत करे, आप लोग भी मुझे सपोर्ट करें, मुझे मोटिवेट करें। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो चलिए सबसे फर्स्ट हम लोग का क्या है, बीकॉम ऑनर्स में फुल मार्क्स आपको कितना रहेगा बच्चों, 75, क्योंकि 25 का आप लोग का कॉलेज में इंटरनल एग्जाम होगा। और पास मार्क्स थियोरेटिकल में हम लोग का कितना रहेगा, 30, और टाइम आप लोग को कितना मिलेगा बच्चों, 3 आवर्स। चलिए ये चीज़ आप लोग का क्लियर हो गया सबका कि फुल मार्क्स 75 रहेगा, पास मार्क्स 30 रहेगा और हम लोग का टाइम कितना रहेगा, 3 घंटा रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और जनरल इंस्ट्रक्शन में क्या है बच्चों लोग कि आंसर एनी 5 क्वेश्चन, मात्र 5 क्वेश्चन का ही आंसर देना है। वही चीज़ सबसे पहले हेडिंग में देख लीजिएगा आप लोग, क्वेश्चन नंबर 1 इज कंपलसरी, जिसमें क्वेश्चन नंबर 1 जो है बच्चों वो पूरा कंपलसरी है। ठीक है, मतलब क्वेश्चन नंबर 1 हम लोग को बनाना ही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते, देयर आर 2 ग्रुप, दो ग्रुप होगा, ग्रुप ए और ग्रुप बी। ठीक है, ग्रुप ए और ग्रुप बी, दो ग्रुप में हम लोग का क्वेश्चन डिवाइड रहेगा, जिसमें से आप लोग का ग्रुप ए में बच्चों, ग्रुप ए में हम लोग का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा 7, ठीक है, एक एक मार्क्स का 7 क्वेश्चन रहेगा आप लोग का। देखिए एक एक नंबर का इस तरह से आप लोग का 7 क्वेश्चन रहेगा, जो कि आप लोग को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा। ठीक है बच्चों, तो ये 7 क्वेश्चन हम लोग का एक एक मार्क्स का रहेगा ग्रुप ए का क्वेश्चन नंबर 1 का ए। और बी में क्या होगा बच्चों, ग्रुप ए में ही बी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन रहेगा, 2 क्वेश्चन आप लोग को बनाना है, 4-4 नंबर का रहेगा। ठीक है, कितना क्वेश्चन बनाना है बच्चों, ए और बी, 2 क्वेश्चन रहेगा हम लोग का। एक क्वेश्चन का वेट कितना रहेगा, मार्क्स कितना रहेगा, 4, और 2 क्वेश्चन इसमें रहेगा, इसमें किसी प्रकार का ऑप्शन नहीं रहेगा बच्चों। चलिए अब ग्रुप बी की ओर चलते हैं। तो ग्रुप बी में सबसे पहले long answer type question, heading देख लीजिए, इसमें हम लोग का ग्रुप बी में क्या रहेगा, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, जिसमें से सबसे पहले हेडिंग देख लीजिए, answer any 4 of the following, मात्र हम लोग को 4 क्वेश्चन का आंसर देना है, लेकिन हम लोग क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा रहेगा, लेकिन उसमें से हम लोग को सिर्फ कितना क्वेश्चन का आंसर देना है बच्चों, मात्र 4। तो देखिए क्वेश्चन तो हम लोग का बहुत सारा रहेगा, देखिए 2 से लेके 8 तक क्वेश्चन रहेगा, और हम लोग को इसमें से मात्र कितना क्वेश्चन का आंसर देना है बच्चों, मात्र 4 क्वेश्चन का आंसर देना है।